नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube प्लेटफॉर्म तैयारी जीत की चैनल पर। UPSSSC ने जो है LATEST UPDATE अभी जो है सभी कैंडिडेट के लिए दिया है, जो कि न्यूज़ और अलर्ट के रूप में है इस सेक्शन में। यहाँ देखिए, मैं अभी उसी पोर्टल पर हूँ, ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ, और जिन्होंने ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी और समाज कल्याण पर्यवेक्षक अधिकारी के लिए जो है आवेदन किए थे, उनमें से 4000 जो लोग हैं उनके फार्म को अभी तक रिजेक्शन पर रखा हुआ है। कारण क्या है कि उन्होंने जो आवेदन किया था उसमें जो फ़ोटो है वो डायमेंशन के अनुरूप नहीं है या फिर फ़ोटो अपलोड नहीं की है। तो मैं एक बात बता दूं कि उनका जो फॉर्म है 7 तारीख के बाद रिजेक्ट हो जाएगा। 7 तारीख, आज तारीख है 5 नवंबर, आपके पास 2 दिन हैं और सभी कैंडिडेट जो हैं रीचेक कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन फॉर्म को। अगर कोई त्रुटि है, अगर आपका नाम है रिजेक्शन लिस्ट में, क्योंकि यहाँ पर करीब करीब 4000 कैंडिडेट्स के नेम हैं, देख सकते हैं आप उनका registration number, candidate registration number, उनका नाम है, फादर नेम है, और इसमें कहीं आपका नाम तो नहीं, क्योंकि आवेदन बहुत ज़्यादा किए गए थे। 1950 के करीब ये पोस्ट है और 4000 फॉर्म्स को रिजेक्ट करने की ओर जो है अग्रसर है आयोग। आपके पास अंतिम मौका है कि आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म चेक कर लें। होगा कैसे? वेबसाइट पर कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, वहां जाकर के आप चेक कर सकते हैं, ठीक है, कि आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट तो नहीं हुआ। इसके अलावा दूसरा जो है तरीका ये है कि आप जो है यहाँ पर नाम चेक कर सकते हैं, ठीक है, अपने फादर के नेम के आधार पर। तो ये न्यूज़ जो है LATEST UPDATE की गई है, आज तारीख है 5, 2 दिन बाद जो है रिजेक्ट हो जाएंगे ये सभी 4000 कैंडिडेट्स में से बचे हुए वो लोग जिन्होंने इस नोटिस पर ध्यान नहीं दिया है। तो अगर आपकी फ़ोटो डायमेंशंस के अनुरूप नहीं है जो आयोग ने डिसाइड करके आपको दी थी नोटिफिकेशन में, और क्योंकि देखिए यहाँ पे जितने भी मैं देख रहा हूँ उन सभी की एक समस्या है कि फ़ोटो जो है वो आयोग के अनुसार नहीं है। देखिए, photo is very small, photo very small, correct photograph is not uploaded till last date, photo without signature, signature भी कईयों पे नहीं है। इसके अलावा जो है correct photograph, recent correct photograph जो है नहीं लगाई है लोगों ने, और ज़्यादातर जो है फ़ोटो स्मॉल है, डायमेंशंस के अनुरूप नहीं है।
इसके अलावा कईयों की फ़ोटोज़ अपलोड नहीं हुई हैं, ठीक है। तो उन सभी लोगों के नाम, बाकायदा उनका रजिस्ट्रेशन नंबर, उनके पिताजी का नाम, सब कुछ जो है आयोग ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर डाला हुआ है। और आप जाकर चेक कैसे करेंगे, यहाँ जो ऊपर की तरफ जब ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे तो ऊपर की तरफ न्यूज़ और अलर्ट दिया हुआ है, वहाँ पर बाकायदा बताया हुआ है कि कौन से कैंडिडेट जो हैं रिजेक्शन लिस्ट में शामिल हैं, ठीक है। तो आप इसको ज़रूर चेक करें क्योंकि आज पाँच तारीख हो गई है और आपके पास मात्र दो दिन बचे हैं, ठीक है। तो ये आप सभी को अपडेटेड करना था। अपना फॉर्म बेकार मत जाने दीजिए, बहुत ही सुनहरा अवसर आया है इस बार, इस बार नौकरी ले लीजिए क्योंकि इसके बाद फिर दोबारा जो है ग्राम पंचायत अधिकारी और ग्राम विकास अधिकारी की पोस्ट कब आएगी कुछ नहीं कहा जा सकता, ठीक है। तो जिन लोगों ने थोड़ी बहुत कमियां की हैं और जो चाहते हैं कि उनका फॉर्म रिजेक्ट ना हो, जो पेपर देना चाहते हैं, सिलेक्ट होना चाहते हैं, तो सबसे पहले काम वो ये करें कि अपना कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन जो है ओपन करके वेबसाइट पर चेक कर लें कि आपका फॉर्म पूरी तरह से सही तरह से सक्सेसफुली सबमिटेड हुआ है या नहीं। सबसे पहले तो जब आपने पेमेंट कर दी थी और फ़ोटो सही से अपलोड हो गई थी, उसी समय फ़ोन पर और जो आपने मेल आईडी दी थी उस पर जो है मैसेज आया होगा कि योर फॉर्म सक्सेसफुली सबमिटेड, ठीक है। तो ठीक है, फिर जो है आपका जो है पूरी तरह से सही सबमिटेड हो चुका है। क्योंकि कई बार कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करने में जो है प्रॉब्लम आ रही है वेबसाइट में, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ अपना मेल चेक कीजिए और वो मैसेज चेक कीजिए कि क्या आपको UPSSSC द्वारा मैसेज आया था कि आपका फॉर्म पूरी तरीके से कंप्लीटेड भरा हुआ है या नहीं। जब आपने फॉर्म भरा था तब मैसेज आया होगा, अभी नहीं, उस समय जब आपने पूरी प्रक्रिया पूर्ण करी थी, ठीक है। इसके अलावा चार हज़ार कैंडिडेट्स के नाम जो हैं लिस्ट में डाल दिए गए हैं और आयोग की वेबसाइट पे दिखाई दे रहे हैं। इस वीडियो में इतना ही। इसके अलावा जो है UPSSSC की टेस्ट सीरीज जैसी चल रही है वैसे चलने दीजिए, शामिल होइए, अधिक से अधिक क्वेश्चंस को सोल्ड आउट कीजिए। प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस हम देख रहे हैं। इसके अलावा जो है जीके के बेहतरीन क्वेश्चंस आने वाले हैं। बिहार पीसीएस की जो लोग तैयार कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए मैंने जो है करंट अफेयर के नोट्स तैयार मैं करने में लगा हूं और पूरे साल भर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जो है मैं कवर करा दूंगा, ठीक है। यूपी टेट के लिए जो है मैं कोशिश कर रहा हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस लेके आऊं और लोगों की प्रैक्टिस अधिक से अधिक हो जाए। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके कुछ डाउट्स हों, कुछ सवाल हों तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, ठीक है। नमस्कार, धन्यवाद। और इस न्यूज़ पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा, अपने फॉर्म के बारे में ज़रूर एक बार मेल आईडी और फ़ोन को चेक कर लीजिएगा कि मैसेज आया था कि नहीं। Thank you.